Statistics, statistics, statistics आप में से काफ़ी लोग समझते हैं और काफ़ी लोग सिर्फ नंबर या ए ग्रेड की बेस पे इसे पास करके कहते हैं कि मुझे statistics आती है। बट there are people जिनको पता है कि statistics की रियल टाइम, रियल लाइफ के अंदर कितनी वैल्यू है। अगर आप भी ये सोच रहे हैं कि मैंने statistics सीख ली है and now I know how to pass an exam, तो statistics ना पढ़ें। अगर आपने statistics सीखी है then you know कि ये रियल लाइफ में कैसे यूज़ होनी है, उसका ज़्यादा फ़ायदा है। और आज के दौर में जितना डेटा हमारे पास आ रहा है, जिनको statistics आती है, साथ में वो data science की कुछ टेक्निक सीख लेना, वो दुनिया में बहुत टॉप नॉच लेवल पे जा सकते हैं। लेकिन अलमिया ये है, जिसको स्टैट आती है उसे कंप्यूटर नहीं आता, जिसे मैथ आती है उसे स्टैट सही से नहीं आती। हम अपने अपने फील्ड्स के अंदर घुसे हुए हैं। सो data science एक इंटरडिसिप्लिनरी फील्ड है। आज के इस लेक्चर के अंदर आपको एप्लीकेशन बताने वाला हूँ कि साइंटिफिक लेवल पे या डेटा साइंटिफिक लेवल पे या दुनिया के बड़े लेवल पे जहाँ पे artificialintelligence का यूज़ हो रहा है या मशीन लर्निंग का यूज़ हो रहा है या आपके पास डीप लर्निंग न्यूरल नेटवर्क का यूज़ हो रहा है, एल एल एम बन रहा है, चैट जी पी टी बन रहा है, ये कैसे बन रहा है और statistics कैसे हेल्प करती है। Let's dive into it. आपके सामने स्क्रीन शेयर हो रही है। अब हम देखेंगे कि रियल वर्ल्ड एग्जाम्पल्स कौन-कौन सी हैं आपकी statistics की। सबसे पहली चीज़, रियल वर्ल्ड के ऊपर जाने से जाने के लिए आपको पहले तो statistics सीखनी है ऑब्वियसली। अब ये वाला जो लेक्चर है ये आपको फोकस करके बताएगा कि क्यों सीखनी है statistics, ठीक है। पहली चीज़ नंबर वन, जो नंबर वन पे आती है वो ये है कि हेल्थ केयर का सिस्टम। आपको शायद अंदाज़ा नहीं है, ये जो आपके पास एक पेनाडोल आती है और हर मेडिकल स्टोर पे मौजूद है, इसके पीछे भी डेटा है और उस डेटा की बेस पे क्लिनिकल ट्रायल्स होते हैं कि पेनाडोल की बेस पे किसी का बुखार उतरा, किसी का सर दर्द ठीक हुआ या नहीं हुआ। से फॉर एग्जांपल अगर आप डिस्प्रिन की गोली खाते हैं तो आपके पास ये ऐसे डिस्प्रिन की गोली नहीं पहुंच गई। हेल्थ केयर सिस्टम के अंदर क्लिनिकल ट्रायल्स होते हैं, उन क्लिनिकल ट्रायल्स में देखा जाता है कि कितने बंदों को, कितनी एज के लोगों को डिस्प्रिन दी गई और उनका सर दर्द ठीक हो गया। ऑन the other side अगर आप कैंसर की ट्रीटमेंट लेते हैं, इवन दो कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन लेते हैं, उसके पीछे क्लिनिकल ट्रायल होते हैं जो पेशेंट का डेटा और हेल्थ केयर डेटा को एनालाइज करने के बाद बनते हैं। जैसे दुनिया के अंदर जो फाइज़र है, बायोनटेक की, जर्मन बेस्ड कंपनी की जो वैक्सीन है वो दुनिया में सबसे अच्छी मानी जाती है कोविड नाइन्टीन की। रीज़न क्या है कि उसका जो पॉज-, अ, जो, अ, प्रिवेंशन रेट है वो हाई है एज़ कंपेयर टू अदर, अ, जो दूसरी वैक्सीन है और उसके साइड इफेक्ट्स भी कम है। So health care system is one of that. Secondly, health care system के अंदर जो आपकी AI एप्लीकेशंस डेवलप हो रही हैं इसके अंदर आपके पास डिफरेंट किस्म के स्टैटिस्टिकल एल्गोरिथम एडवांस लेवल पे मेंटेन किए जा रहे हैं। जैसे आपने देखा होगा डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर ऐप्स मौजूद हैं, जैसे मेरे पास अभी जर्मनी के अंदर ऐप मौजूद है, डिफरेंट कंपनी के आप इंश्योरेंस पे करते हैं और इस इंश्योरेंस की बेस पे आपको स्टैटिस्टिकल एनालिसिस की बेस पे बताया जाता है कि आप कितनी अमाउंट का जो है वो इलाज करवा सकते हैं, ठीक है, फ्री में। यूजुअली ये बहुत हाई अमाउंट की भी होती है, कम अमाउंट में भी होती है, but in other countries like USA, Switzerland, Canada, Australia, वहाँ पे इसकी रेशो डिफरेंट होती है। तो ये कैसे वो डिसाइड करते हैं कि आपने अगर तीन सौ रुपया पर मंथ दे रहे हैं या तीन सौ डॉलर पर मंथ दे रहे हैं इंश्योरेंस का, तो आपको कितने मैक्सिमम कितनी इंश्योरेंस देनी है हमने। So based on this data analysis they can actually analyse the data. और हेल्थ केयर सिस्टम जो है वो डेटा की बेस पे ही चलता है। जैसे कोविड नाइन्टीन के अंदर एक एक सिटी के अंदर आपके पास बेड्स कम हो गए तो उसकी रीज़न ही ये थी, कभी-कभी आपने पेंडेमिक का सोचा ही नहीं था, सो उसकी बेस पे आपके पास डिफरेंट किस्म की जो फैसिलिटीज़ हैं वो कम पड़ गई थी। सो हेल्थ केयर के अंदर जितनी बात कम कर, कर ली जाए उतनी कम है। Number two is called economics and business. Economics and business. जनाबे वाला वो दौर गया कि आप एक्सेल की शीट के ऊपर अपना डेटा सारा रख के उसको एनालाइज करके डिफरेंट किस्म के मॉडल्स लगा के कहते हैं कि हम पूरे के पूरे पाकिस्तान की जीडीपी को कैलकुलेट कर सकते हैं। Now the things have been changed. Market analysis करने के लिए, रिस्क असेसमेंट करने के लिए, डिसीजन मेकिंग इन बिजनेस के लिए you need to go through the business analytics. Business analytics या बिजनेस डेटा साइंटिस्ट, एक बिजनेस साइंटिस्ट, एक न्यू टर्म डिवाइस हुई है कि आप बिजनेस में रहते हुए डेटा को यूज़ करके साइंटिफिकली डिफरेंट किस्म के एनालिसिस करें और बताएं लोगों को कि इस वक्त कौन सा डेटा हाइप पे जा रहा है। इसकी मिसाल मैं आपको ये दे देता हूँ, स्टॉक मार्केट्स। ये एनवीडिया का स्टॉक पिछले दिनों से इतना ऊपर जा रहा है, रीज़न क्या है? क्योंकि AI का दौर तो रहा है। एनवीडिया का स्टॉक आप देखेंगे ना रिसेंट डेज के अंदर वो दस से पंद्रह डॉलर भी इंक्रीज किया, उससे भी ज़्यादा इंक्रीज करने के इसके चांसेस हैं। तो ये हो कैसे रहा है, किस बेस पे स्टॉक्स इंक्रीज होते हैं? डेटा के पीछे स्टैट लग रही होती है, और स्टैट छोटी सी नहीं, कोई भी मॉडल है, कोई भी एल्गोरिथम है, ये सब के सब statistics ही है। सो एक तो हो गया इकोनॉमिक्स, बिजनेस, फिर स्टॉक मार्केट। स्टॉक मार्केट के अलावा ये जो आपकी रेट लिस्ट डिफाइन होती है ये किस बेस पे होती है? ये डिफरेंट पैरामीटर्स होते हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त महंगाई ज़्यादा है तो रोटी कितने की बेचनी है तंदूर वालों ने, आटा कितने रुपए किलो होना चाहिए, या पेट्रोल की प्राइसेस ले लो, इसके पीछे statistics होती है, ठीक है। ये पेट्रोल की प्राइसेस और इस तरह की बाकी प्राइसेस जो हैं ये सारी की सारी statistics की बेस पे आपके पास सामने आ रही होती हैं। नंबर थ्री, गवर्नमेंट की policy making. Data driven decision making तो मैंने आपको बताया, लेकिन एक और टर्म है डेटा ड्रिवन पॉलिसी मेकिंग। जब गवर्नमेंट्स डिफरेंट डेटा की बेस पे कोई नई पॉलिसी बनाती हैं क्लाइमेट का डेटा जो आपका आजकल हो रहा है कि पाकिस्तान के अंदर आप देखें लाहौर के अंदर कितनी स्मोक पड़ रही है। अगर गवर्नमेंट ऐसी पॉलिसी बनाए कि पाकिस्तान के अंदर से फॉर एग्जांपल हर घर ने एक दरख्त लगाना है, ठीक है, वो कहीं पे भी लगाएं, उन्होंने एक दरख्त लगाना है और उसका सर्टिफिकेट देना है हमें। सो जस्ट इमेजिन कि पोल्यूशन वो कंट्रोल कर सकते हैं पॉलिसी बना के। ऑन दी अदर साइड हमारे पाकिस्तान के अंदर जहाँ पे दिल करे उठा के वो फैक्ट्रियाँ लगा देते हैं, मिलें लगा देते हैं, तो वहाँ पे क्या होता है, उसकी वजह से पोल्यूशन होती है। आप मुल्तान का ही देख लें, डी एच ए मुल्तान जो बना है, सारे के सारे आमों के दरख्त उन्होंने काट दिए हैं। एक तो वो दरख्त फ्रूट देता था, सेकेंडली श्रब्स या पौधे जो भी आप कह लें। सो दूसरा वो क्या करता था, वो हमारी कार्बन डाइऑक्साइड को जज्ब करता था। अब जितनी ये कॉलोनियाँ बन रही हैं, अगर गवर्नमेंट पॉलिसी लगा दे कि हर कॉलोनी के अंदर आपने इतने दरख्त बनाने हैं, लगाने हैं, तो क्या होगा, आपका कम अज़ कम क्लाइमेट चेंज की पॉलिसी बन जाएगी और उसकी बेस पे आप कंट्रोल कर सकते हैं स्मोक को और बाकी चीज़ों को। ऑन दी अदर साइड अगर एक और पॉलिसी बन जाए कि जब भी फलां महीना आना है जहाँ पे स्मोक होती है, जैसे चाइना के अंदर वाटर टैंक क्या करते हैं, वो डिफरेंट किस्म की स-, जो मिस्ट है वो हवा में छोड़ते हैं, जिससे वो सस्पेंडेड पार्टिकल्स जो होते हैं स्मोक के नीचे आके बैठ जाते हैं। So they can devise these kind of things कि पता है नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, इन चार माह में स्मोक होनी है, इसको कम करने के लिए we can do these kind of things. On the other side public administration के अंदर से फॉर एग्जांपल पाकिस्तान के अंदर पता नहीं डेटा प्राइवेसी का रूल है कि नहीं है, जिसका दिल करता है, जिसकी, जिसका कोई मन करता है, जिसकी मर्जी वीडियो बना के लगा देता है कि ये देखें जी फलां बंदे की वीडियो, इसने ये कर दिया वो कर दिया। उनको इल्म ही नहीं है कि ये डेटा प्राइवेसी कितनी बड़ी चीज़ है। मुझे पता है कि पाकिस्तान के अंदर रूल हैं, लेकिन हमारी आम पब्लिक को नहीं पता। सो डिसीजन मेकिंग और पॉलिसी मेकिंग इसमें बड़ा फ़र्क होता है। डिसीजन होता है आपके छोटे काम के लिए, पॉलिसी होती है पूरी गवर्नमेंट के लेवल के ऊपर। सो डेटा की बेस पे अगर जब हम पॉलिसीज़ बनाना स्टार्ट कर देंगे, then we can actually grab a lot of information from the data we are producing. अब आपको भी पता है पाकिस्तान के अंदर सबसे ज़्यादा यूज़ करने वाली यूज़ की जाने वाली वेबसाइट्स कौन सी हैं? ऑब्वियसली जो आप सोच रहे हैं वो नहीं है, यूट्यूब है और गूगल है। On the other side Google पे जाके आप चेक कर सकते हैं कि क्या ट्रेंड में चल रहा है, उसकी बेस पे आप पॉलिसीज़ बना सकते हैं। आपको भी पता है कि यूट्यूब, टिकटॉक और इस तरह की काफ़ी चीज़ें डिफरेंट जगहों पे बैन है। जैसे चाइना के अंदर, अ, जो यूट्यूब है वो बैन है, अगर आप डिफरेंट अदर कंट्रीज़ में हैं तो वहाँ पे टिकटॉक बैन है। सो ये क्यों हो रहा है? ये डेटा की बेस पे उन्होंने अंदाज़ा लगाया कि जहाँ पे ट्रेंड चलते हैं, लोग सारे टिकटॉक पे जा रहे हैं, टिकटॉक की डेटा प्राइवेसी नहीं है, वो पूरी की पूरी टिकटॉक के एक कंट्री के अंदर बंद कर देते हैं। So these are called data driven policy making. और इसके पीछे रोल किसका है? स्टैटिस्टिकल एनालिसिस का। नंबर फोर इज आपका इन्वायरमेंटल साइंस, जो अभी मैं आपको एग्जांपल्स दे के सकता हूँ। यानी कि आप इन्वायरमेंटल साइंस की बेस पे डिफरेंट किस्म के एनालिसिस करके क्लाइमेट चेंज के अलावा आप कोई और भी data analysis कर सकते हैं, बायोडाइवर्सिटी का कर सकते हैं। आप कह सकते हैं कि फ़लाँ हिरन को कोई कत्ल नहीं कर सकता, या जो हमारे पास मारखोर है इसको नहीं हम नुकसान पहुंचाएंगे क्योंकि इसकी पॉलिसीज़ जो है इंस्टिंक्ट हो रही हैं। So environmental science plus biodiversity plus biology, इसके अंदर पॉलिसी भी आप बना सकते हैं। नंबर फाइव इज़ आपका एजुकेशन सेक्टर।
एजुकेशन सेक्टर के अंदर ओ हो हो आप डिवाइस कर सकते हैं कि यार एजुकेशन में अगर किसी ने लेक्चर देना तो ये ये रूल्स हैं, ये ट्रेनिंग लेके आनी पड़ेगी। हमारे यहाँ पे क्या होता है, सिफारशी लोग भर्ती हुए हैं स्कूलों के अंदर, कॉलेजेस के अंदर, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, उनको पढ़ाने का ही नहीं पता। अगर पता है पढ़ाने का तो वो डिलीवर नहीं कर पा रहे सही तरीके से, या मेहनत नहीं कर पा रहे, या उनको दूसरी ड्यूटीज़ में रखा गया है। सो, कुछ एजुकेशनल लेवल पे चीज़ें सिखानी चाहिए, जैसे कि उन्हें पता होना चाहिए कि अगर हम लेक्चर दे रहे हैं तो इट शुड बी रिकॉर्डेड। और मैं तो ये कहता हूँ कि हर कॉलेज और हर यूनिवर्सिटी के अंदर जो भी लेक्चर हो वो रिकॉर्डेड हो और आम आवाम के सामने आए। उससे क्या होगा, जो लोग पढ़ा रहे हैं ना, कम अज़ कम उनका एक एहतसाब होगा कि ये अच्छा पढ़ा रहे हैं कि गलत पढ़ा रहे हैं। हमारे यहाँ क्या होता है, यूनिवर्सिटीज़ में या कॉलेजेस में प्रोफेसर लेक्चर देने आए हैं या लेक्चरर लेक्चर देने आए हैं, आके सुकून से बैठे हुए हैं, या आवाम को एवी नोट्स दे के कह दिया ये पढ़ लेना जाके। सो, जब डेटा होगा हमारे पास, हम लोगों का सर्वे करेंगे कि आपको कौन सी चीज़ें चाहिए कौन सी नहीं चाहिए, तो आप उसकी बेस पे लेक्चरर्स और जो ट्रेनर्स हैं उनको ट्रेन कर सकते हैं। And this can help in booming up our educational sector, और इंशाल्लाह ये ऐसा ज़रूर होगा। So this this thing can actually help us to improve education as well, अगर हम एजुकेशनल मेथड्स, पॉलिसीज़ और एकेडमिक रिसर्च के ऊपर ज़्यादा फोकस करेंगे। तो ये थी जी पांच point: health care, economic and business, government policy making, environmental science and education. इसके अलावा आपको कौन सा ऐसा सेक्टर लगता है जहाँ पे stat, machine learning, artificialintelligence और data science यूज़ की जा सकती है? Please write down in the comment section. Like भी ज़रूर कर दें, सब्सक्राइब भी कर दें इस चैनल को अगर आपने नहीं किया। मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपको मिलता हूँ।